सभी साथियों को मेरा नमस्कार। स्वागत है आप सभी का आज तीन सितंबर के जनसत्ता विश्लेषण में। आइए शुरू करते हैं आज का जनसत्ता विश्लेषण बिना किसी देरी के। प्रथम पृष्ठ पे आज हमारे सामने माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने बुलडोज़र चलन बन गया है कि बुलडोज़र से अपराधियों का घर तोड़ देना, ढहा देना, इसको लेकर टिप्पणी करी है और ये कहा है कि आरोपी होने पर ही कैसे ढहाया जा सकता है किसी का मकान। यहाँ पे माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने एक चीज़ पॉइंट आउट करी कि ये जो बुलडोज़र वाली नीति चल रही है कई राज्यों में, ये लॉ एंड ऑर्डर तो कम, पॉपुलिज्म से ज़्यादा इन्फ्लुएंस है, पॉपुलिस्ट अप्रोच, पॉपुलिज्म। जैसे कि हम भी जानते हैं कि उत्तर प्रदेश में माननीय योगी आदित्यनाथ जी को बुलडोज़र के होने से कितना ज़्यादा सोशल अपील मिली, माइलेज मिली है पॉलिटिकल, बाबा का बुलडोज़र। ऐसे ही मध्य प्रदेश में भी चलन शुरू हो गया है। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा ये गलत है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है बतौर कि आप सिर्फ और सिर्फ जनता की अपील जीतने के लिए, पॉपुलिस्टिक अप्रोच जीतने के लिए ये काम मत करिए। और सिर्फ अपराधी कह देने से अपराधी नहीं हो गया व्यक्ति। आप कैसे ढा सकते हैं किसी का मकान? अपराधी आपने अरेस्ट कर लिया, आप उसे कोर्ट में लाइए, कोर्ट प्रस्तुत करिए, वो कॉन्विक्ट हो, उसके बाद जो न्याय प्रक्रिया है उसके अंतर्गत जो कार्य जरूरी होता है वो करा जाए। मगर आपने पहले ही मीडिया ट्रायल करके, मीडिया ट्रायल कर दिया आप लोगों ने अपना अपना, और जब मीडिया ट्रायल में आपको पॉपुलिस्ट अप्रोच वोट मिल गया कि हाँ भैया भैया इसका तो मकान तोड़ दो, और जनता क्या होती है, जनता तो वही होती है, जनता को मज़ा आता है इन चीज़ों में। बस पॉपुलिज्म कहते हैं, इसे टर्म है पॉपुलिज्म, पॉपुलिस्ट अप्रोच, कई राजनीतिक शास्त्र के लोग जानते होंगे। तो यही सर्वोच्च न्यायालय ने कहा है। न्यायमूर्ति बी आर गवई और न्यायमूर्ति के वी विश्वनाथन की पीठ ने कहा है कि भले ही दोषी हो, फिर भी कानून द्वारा निर्धारित प्रक्रिया का पालन किए बिना किसी के साथ भी ऐसा नहीं करना चाहिए। उत्तर प्रदेश की ओर से पेश सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने इस मामले में राज्य द्वारा पहले दायर हलफनामे का हवाला दिया। उन्होंने कहा कि हलफनामे में कहा गया है कि सिर्फ इसलिए कि किसी व्यक्ति पर किसी अपराध में शामिल होने का अपराध आरोप है, उसकी अचल संपत्ति को ध्वस्त करने का आधार कभी नहीं हो सकता। मेहता ने कहा कि राज्य ने कहा कि किसी अचल संपत्ति का ध्वस्तीकरण केवल किसी प्रकार के उल्लंघन के लिए और संबंधित नगर पालिका कानून या क्षेत्र के विकास प्राधिकरणों को नियंत्रित करने वाले कानूनों में निर्धारित प्रक्रिया के अनुसार हो सकता है, है ना। ये उन्होंने बेसिकली जो सरकारी वकील थे उन्होंने ये कहा कि भैया हम ऐसे किसी का महान नहीं मकान नहीं ढहा रहे हैं, हम जो प्राधिकरण होते हैं जैसे बीडीए होता है, डेवलपमेंट अथॉरिटी, नगर निगम होता है, हम हम उस आधार पर मकान वकान या संपत्ति को तोड़ रहे हैं जब कोई इंक्रोचमेंट करा है किसी ने, आ, किसी ने कब्जा करा हुआ ज़मीन पे वगैरह वगैरह, ऐसे ऐसे हम इन कारणों की वजह से कर रहे हैं, है ना, ना कि हम ऐसी किसी को तोड़ दे रहे हैं। तो पीठ ने यही कहा है कि आप यदि स्थिति को स्वीकार करते हैं तो हम इसे दर्ज करेंगे और सभी राज्यों के लिए निर्देश जारी करेंगे। हमें सार्वजनिक सड़कों पर किसी भी अनधिकृत निर्माण या अतिक्रमण को संरक्षण नहीं देंगे, यहाँ तक कि सार्वजनिक सड़कों पर बने मंदिरों को भी संरक्षण नहीं देंगे। तो कोर्ट ने ये कहा भाई अगर आप ये कहना चाह रहे हो कि भैया जो अनधिकृत है, जो कब्जा है, इंक्रोचमेंट है, उस वजह से आप कह रहे हो तो भैया ठीक है, फिर आप सब पे चलाओ लाठी फिर, है ना। अगर यही बात है तो फिर आप पूरे पूरे जिलों में अभियान चलाइए। तुषार मेहता साहब ने कहा कि वह दिखा दिखा सकते हैं कि अधिकारियों ने तोड़फोड़ के काफ़ी मामले की नोटिस जारी किए थे। उन्होंने कहा कि इस विवाद को मेरे हलफनामे से ख़त्म किया सकता है जो मैंने काफ़ी समय पहले दाखिल किया था। इस मुद्दे पर दिशा निर्देश तैयार करने की आवश्यकता पर बल देते हुए पीठ ने कहा कि यह सुनिश्चित करना आवश्यक है कि ना तो कोई व्यक्ति किसी खामी का फ़ायदा उठाएगा और ना ही अधिकारी खामियों का फ़ायदा उठाए हैं। सरकार ने देखिए वही होता है कि अपना बयान देती है, उसमें बचाने का प्रयास करती है, यही चलता रहता है। फिलहाल हम बढ़ेंगे आज कल्प मेधा की ओर और संपत्ति की ओर, और शुरुआत करेंगे कल्प मेधा से। जैसे एक अच्छी तरह बिताया दिन सुखद नींद लेकर आता है, उसी तरह एक अच्छी तरह बिताया जीवन एक सुखद मौत लेकर आता है। लियोनार्डो दा विंची साहब ने जीवन का सार बता दिया। और आज का लेख है कुदरत के कोप का असर। ये लेख लिखा है ऋतुपर्ण दवे साहब द्वारा। कुदरत के जब तब जब तब दिखते विध्वंसक रूप के लिए जिम्मेदार हम ही हैं। बाढ़ बारिश पहले भी होती थी, लेकिन तब तबाही का असर ऐसा मंजर नहीं होता था।
हमने ये क्यों नहीं सोचा कि जिससे हमारा अस्तित्व है, जिसके कारण हम पृथ्वी पर जीवन की सारी गतिविधियों पर कर पाते हैं, उसकी भी तो कुछ आवश्यकता होंगी। बस इसी अनदेखी, लापरवाही, चूक या स्वार्थ का खामियाजा आज हम भुगत रहे हैं। प्रकृति हमें सिर्फ देती है, लेती कुछ नहीं है। उसका मौन का हमने इतना अनुचित लाभ उठाया और उठाते चले जा रहे हैं कि उचित अनुचित का ध्यान ही नहीं रहा। देखिए, हम जानते हैं कि एनवायरनमेंट में हमने कई बार पढ़ा भी है कि एक कैरिंग कैपेसिटी होती है इकोसिस्टम की, जब तक वो झेल सकता है। एक पॉइंट के बाद जब वो नहीं झेल पाएगा तो भैया विध्वंसक रूप दिखा देगा अपना। पर्यावरण की क्षमता होती है, पर्यावरण की क्षमता होती है, तो हमें उसको ध्यान रखना हमेशा। मानव ने सभ्यता और कथित विकास का मुखौटा क्या ओढ़ा अपनी प्रगति की इकाइयों तय कहीं। प्राकृतिक संसाधनों का उपयोग स्वार्थ के लिए करना शुरू किया और विकास का छलावा देकर धरती, नदियों, जंगल, पहाड़ से लेकर आसमान तक के विरूपण का हथकंड हथकंडा क्या अपनाया, प्रकृति अपना संतुलन खो बैठी। मतलब हम लोगों ने सिर्फ अपनी मर्जी के जो जो मन में आ रहा है वो कर रहे हैं। हमें हमें शहर चाहिए, नगरीकरण चाहिए, हमने कहा जंगल काट दो। हम भूले बैठे कि जिस तरह हम रोज़ श्रृंगार करते हैं, तारोताज तरोताज़ा रहने के लिए अन्य गतिविधियाँ करते हैं, प्रकृति को भी तो वह ज़रूरत है। पहाड़, जंगल, नदियाँ इसके आभूषण हैं। मानव सभ्यता या विकास के नित नए सोपन चढ़ते हुए हम कैसे भूलते चले गए कि पहाड़, नदियाँ, जंगल और स्वच्छ आसमान ही हमारे जीवन के संरक्षक हैं। इन्हें ही हम समाप्त करने पर तुल गए हैं। भला कुदरत क्यों ना कपित हो। इसी अनदेखी या जाति की कीमत आज समूची मानवता किसी न किसी रूप में चुका रही है। बीते कुछ वर्षों में उत्तराखंड के दोनों मंडलों में काफ़ी कुछ नया हुआ है। विकास के नाम पर कुमाऊं और गढ़वाल के शहरी और निरा पहाड़ी अंचलों में काफ़ी कुछ निर्माण कार्य हुए हैं। चौड़ी सड़कों के लिए कटते जंगल और पहाड़ से बिगड़ते संतुलन को लेकर काफ़ी आवाज़ें उठी हैं। पर्यटन विकास के नाम पर शुरू की गई ढेरों जल और थल परियोजनाएँ का असर भी दिखने लगा है। समूचे उत्तराखंड में भूमि, पहाड़, नदी, जंगल और की तासीर पर ढेर रपटों और शोधों के बावजूद सरकारी उदासी और अनदेखी से क्या लगता है कि इतना कुछ देखने, भाग भोगने और जानने के बाद भी सरकारों के लिए क्या यह बड़ी चिंता का विषय नहीं है? देखिए, हम जानते हैं कितनी रपट आती रहती है, हर साल कोई ना कोई रिपोर्ट आती रहती है। State of earth report, state of forest report, state of air quality report, air quality and pollution index, दुनिया भर की रिपोर्टें आती रहती हैं। रिपोर्टों का तो सबसे आभार लगा पड़ा, रिसर्चर्स का, अध्ययनों का तो बिल्कुल अंबार लगा पड़ा है कि इतनी इतनी मोटी मोटी फाइलें इकट्ठा हुई पड़ी हैं रिपोर्ट्स के नाम पे, मगर जो गवर्नमेंट है उसे इतना सा फ़र्क भी नहीं पड़ा है।
अनदेखा कर रहे हैं इग्नोरिंग द फैक्ट्स इम्प्लीमेंटेशन में। पश्चिमी घाट पर्वत श्रृंखला में बसा वायनाड, देखिए वायनाड के बारे में बहुत पहले कई साइंटिस्ट लोगों ने कहा था। साइंटिस्ट बेसिकली जो जियोग्राफी वाले होते हैं, उन्होंने कहा था कि वायनाड जो है ये है अपनी एक वैली, आपने इसमें बना दिए मकान और बसावट कर दी है। ये बहुत पहले क्लियर था कि वैली जो होती है उसमें लंबे समय से अगर पानी वानी का फ्लो नहीं हो रहा है या कोई प्राकृतिक चीज़ नहीं हो रही तो इसका मतलब ये नहीं है कि वहाँ पे कभी नहीं होगी। जब कभी भी प्राकृतिक आपदा आएगी, पहाड़ों का ऊपर का जितना भी चट्टान, बड़े बड़े भूखंड हैं, अगर कोई प्राकृतिक आपदा आती है, बारिश बहुत देर तक होती है, ऊपर का ज़मीन कमज़ोर हो जाता है, जो ग्रिप होता है, तो सबसे पहले ये सारा जो माल है ये इन्हीं में आके गिरेगा। ये सबको पता है, सबको पता है। सबसे पहला काम तो यही होगा कि ऊपर से कमज़ोर होके यहाँ नीचे की तरफ आएगा। और हमने यहाँ पे पूरी पूरी मानव बस्तियाँ बसा रखी हैं, क्योंकि यही एक समतल जगह होती है, यही सपाट जगह भी होती है। होता क्या है, वायनाड जैसी आपदा हो जाती है, ये पूरा एरिया नष्ट हो गया उसमें। यही ऐसे पूरे लाइन से मकान वकान बने हुए थे सारे आपके यही क्षेत्र में आसपास, यही सब नष्ट हो गया वायनाड में, यही हुआ आपका। और ये घाटी और बड़ी हो गई, उल्टा इरोजन हुआ है ना, पहाड़ का इतना इतना पोर्शन कट के नीचे आ गया, इरोजन हो गया, थोड़ा सा अनटाइडी सा हो गया, क्षमा चाहता हूँ, है ना। आगे बढ़ते हैं तो हमने आपको समझाया कैसे वायनाड में उसी क्षेत्र में बसावट थी जहाँ पे अल्टीमेटली नीचे आके सारा रॉकी टेरेन, रॉकी मटेरियल आके गिरेगा। उस वजह से हमें भारी नुकसान हुआ। जितना आपका बोल्डर्स होते हैं, पूरा पूरा लैंडस्लाइड्स होता है, हेवी बारिश होने की वजह से सतह कमज़ोर हो जाती है, झेल नहीं पाती है पहाड़ का भारी वजन, और वो सरकते हुए नीचे आ जाता है। जगह जगह नॉर्वे नावे भी चलना, ये बेसिकली जहाँ पे पानी की समस्या होती है वहाँ का बता रहे हैं। विविधतापूर्ण पर्यावरण क्षेत्र वाला भारत, जहाँ ठंडे गर्म स्थान, वहाँ एक बार कुछ अलग सोच भले बने, लेकिन विश्व के कई ठंडे क्षेत्रों की बदली परिस्थितियाँ रोंगटे खड़ी कर देती हैं। लैंसेट पब्लिक हेल्थ पत्रिका में प्रकाशित एक शोध चिंताजनक है। शोधकर्ता चिंतित है कि अगर वैश्विक तपिश की गति तीन चार डिग्री सेल्सियस तक पहुँच गई तो मौतों का आंकड़ा बेहद डरावना होगा। साथियों देखिए वही समस्या ही समस्या है। अब देखो आप एक तरफ जहाँ पे पहाड़ी क्षेत्रों में लैंडस्लाइड की समस्या आ रही है, वहाँ पे हमें जितने भी कोल्ड रीजन्स हैं, पोलर रीजन्स हैं, वहाँ पे हमें ग्लेशियर्स के पिघलने की समस्या आ रही है। जहाँ पे बहुत तेज़ गति से ग्लेशियर्स पिघल रहे हैं, ग्लेशियर्स आपके पिघल रहे हैं, वो समस्या आ रही है पोलर एरियाज में, वो भी समस्या है। मतलब पर्यावरण इस हिसाब से एक्सट्रीम कदम उठा रहा है कि हम लोग तो बिल्कुल परेशानी झेलेंगे। गर्मी इतनी बढ़ रही है कि यूरोप जैसी जगहों पे जहाँ पे तापमान सामान्यतः थोड़ा सा कम होना चाहिए, वहाँ पे तक गर्मी पड़ने लग गई। नवंबर दो हज़ार तेईस में आई संयुक्त राष्ट्र की रिपोर्ट और विशेषज्ञों के अनेक शोधों में सामने आया है कि अगर वर्तमान नीतियों पर ही चलते रहे सदी के अंत तक ग्लोबल वार्मिंग को तीन डिग्री सेल्सियस तक ही सीमित किया जा सकेगा, यानी संभावना इससे ज़्यादा ही है। वर्ष दो हज़ार इक्कीस इक्कीस सौ के बाद तापमान में और वृद्धि की संभावना है। कारण जिस कार्बन उत्सर्जन को शुद्ध शून्य तक पहुँचने के दावे किए गए हैं, नेट ज़ीरो कार्बन एमिशंस, वह इन परिस्थितियों में दूर दूर तक संभव नहीं दिखता। जो बातें हमने करी हैं, नेट ज़ीरो कार्बन एमिशन करेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे, हमारी तो छोड़िए, बड़े बड़े राजनेता हैं, प्राइवेट जेट से घूम रहे हैं, बड़े बड़े प्लेनों से घूम रहे हैं, पूरा एविएशन सेक्टर ही, एविएशन सेक्टर इतना कंट्रीब्यूट करता है पोल्यूशन को। कमर्शियल फैक्ट्रीज़ हैं आपकी, इंडस्ट्रीज़ हैं, सब चल रही हैं, कुछ बंद नहीं हुआ है, तो कुछ धरातल में है ही नहीं। जबकि जलवायु परिवर्तन, पर्यावरण परिवर्तन बहुत ही डेंजरस है। तभी आपको आज की तारीख में एक्सट्रीम वेदर इवेंट्स देखने को मिल रहे हैं कि नामीबिया में तो कभी सूखा आ गया है, ड्रॉट आ गया है। मणिपुर का संघर्ष ये आप पढ़ लीजिएगा, और ऐसी अगला कसौटी की कार्रवाई, कसौटी पर कार्रवाई। इस बात को लेकर पिछले कुछ समय से सवाल उठने शुरू हो गए थे कि अगर कोई व्यक्ति किसी अपराध का आरोपी है तो सिर्फ इस कारण उसके घर को बुलडोज़र से कैसे गिरा सकता है। वही मैंने आपको बताया कि हो क्या रहा था आज तक कि जो व्यक्ति सिर्फ बस इतना लग गया कि हाँ आरोपी है, तो सरकारें इसी आधार पे उस व्यक्ति का मकान पूरा ढहा दे रही थी। हालाँकि सरकारों ने अपनी तरफ से ये पक्ष रखा है कि भैया हमने ऐसा कुछ नहीं करा है, हमने जो मकान ढहाया है वो हमने जांच में पाया कि भैया उसमें नियम नहीं थे, नगर निगम के, डेवलपमेंट अथॉरिटी के, नगर पालिका के। हालाँकि अदालत ने कहा है कि हम इतने मूर्ख नहीं हैं। अदालत ने ये भी कहा है कि अगर आप इतना ही इतना होशियारी दिखा रहे हो तो ठीक है, आप एक काम करिए, जहाँ जितना अतिक्रमण है सब हटाइए। अब आप अदालत ने यह तक कहा है कि कोई व्यक्ति भले दोषी हो फिर भी कानून द्वारा निर्धारित प्रक्रिया का पालन किए बिना ऐसे नहीं किया सकता है। गौरतलब है कि हाल ही के दिनों में किसी किसी जघन्य अपराध के आरोपी के खिलाफ कार्रवाई के नाम पर उसका घर ढाया कर भले सख्ती का संदेश दिया जा रहा हो और इसे कुछ लोग पसंद भी करते हो, मगर कानून और मानवीयता की कसौटी पर ये तौर तरीके सवालों के घेरे में शुरू से होते हैं।
नहीं, लॉ एंड ऑर्डर तो होता है, कानून है, संविधान लिखा हुआ है ना देश में। क्या संविधान सभा के मेंबर्स ने, ड्राफ्टिंग कमेटी मेंबर्स ने कहीं भी मेंशन करा था कि अगर कल को अपराधी सिर्फ नाम का अपराधी हो, सिर्फ नाम का अपराधी हो, उसका घर ढा दिया? नहीं, हर, हर, हर किसी का राइट है। और सुप्रीम कोर्ट ने इसी पॉइंट को एड्रेस करा है, है ना। मगर ये भी ध्यान रखने की ज़रूरत है कि अगर किसी आरोपी के घर को गिराने के क्रम में अतिक्रमण या अवैध निर्माण को आधार बनाया जाएगा तब तो सभी नागरिकों के लिए व्यापक और समान दृष्टिकोण अपनाने की ज़रूरत होगी। और अगर आप ये कह रहे हो कि हमने जिन जिन का मकान ढाया है उन्होंने नियमों का उल्लंघन करा था, तो भैया अगर आप इतने नियम में एक्टिवेटेड हो कि आप ये काम करो तो ठीक है, आप एक काम करिए, आप अपने शहर के फिर सारे अतिक्रमण हटाइए। अगर आप ये कह रहे हैं कि भैया ये पर्टिकुलर चीज़ हमने नियम में पाई, ये जो मकान था ये इलीगल था, इसने इंक्रोचमेंट कर रखा था इतना, इसलिए हमने क्या करा, मकान तोड़ दिया ये वाला। तो न्यायालय ने कह दिया ठीक है भैया, अगर आप इतना इतना बढ़िया काम कर रहे हैं, वेल एंड गुड है, ऑल द बेस्ट, एक काम करो तुम भी शहर के ना सारे अतिक्रमण हटाओ, सबके लिए बराबर रखो ना आप। हम बढ़ते हैं अगले आर्टिकल में, मणिपुर में। मणिपुर एक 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 भी ऐसा संकेत नज़र नहीं आता जिससे पता चले कि सरकार मणिपुर में हिंसा रोकने का लेकर गंभीर है भी कि नहीं है। बहुत ही सही बात कही है। सवा साल से ऊपर हो गए मगर अब भी वहाँ कुकी और मैतई समुदाय के बीच संघर्ष जारी है। इन समूहों के उग्रवादी संगठन लक्षित हिंसा करने लगे हैं। अब तो पूरी पूरी खुले में लड़ाइयाँ होती हैं। वे पहले दूसरे समूह के लोगों को घेरों को चिन्हित करते हैं और फिर हमला कर देते हैं। इम्फाल में पश्चिम हिस्से में हुए ताज़ा हमले इसका उदाहरण है। उसमें एक महिला सहित दो लोगों की मौत हो गई और नौ घायल हो गए। घायलों की गोली लगी है। इस घटना के बाद मुख्यमंत्री एन बीरेन्द्र सिंह ने संकल्प लिया है कि वह किसी भी चरमपंथी गुट को कट्टरपंथी और राष्ट्र विरोधी नहीं बनने देंगे। एक्सट्रीमिज्म इतना गवर्नमेंट कंट्रोल ही नहीं कर पा रही है। मणिपुर सरकार के गृह मंत्रालय ने कहा है कि ताज़ा घटना में उग्रवादियों ने ड्रोन का उपयोग कर लक्षित हिंसा की है और ड्रोन से बॉम्ब गिराया था। समझना मुश्किल है कि मणिपुर में सक्रिय उग्रवादियों गतिविधियों पर नज़र रखना कितना मुश्किल क्यों बना हुआ है। सरकार की गवर्नमेंट है, होम मिनिस्ट्री है, आईबी है, रॉ है। अच्छी भी बात नहीं है कि मणिपुर का सारा संघर्ष सरकार की शिथिलता की वजह से पैदा हुआ है। बिल्कुल एक नर्म सा व्यू अपनाया हुआ है। शुरू में ही अगर सरकार ने दोनों समुदायों के बीच पैदा हुए गलतफहमी को दूर करने का प्रयास करा होता तो वैमनस्यता की आग इस हद तक नहीं भड़कने पाती। मगर सरकार ने तो ना तो बातचीत की पहल की और ना ही उपद्रवियों पर काबू पाने की कोशिश की। यही वजह है कि पिछले वर्ष हुई हिंसा के बाद कई थानों, शस्त्रागारों से हथियार लूट लिए गए और उनका हिंसा में इस्तेमाल होता रहा। पुलिस की मौजूदगी में महिलाओं को निर्वस्त्र घर घुमाने, उनसे बलात्कार और उनकी हत्या तक की घटनाएँ हो चुकी हैं।
मगर उन पर कार्रवाई तत्परता नहीं दिखाई गई है। अब तक 200 से अधिक लोग मारे जा चुके हैं। हज़ारों लोग अपने घर बार छोड़ के शिविरों में रह रहे हैं। मणिपुर के मामले में केंद्र सरकार का रवैया भी शुरू से सवालों के घेरे में रहा है। जिन राज्यों में विपक्षी दलों की सरकारें हैं, वो उनसे छोटी छोटी सी घटना पर केंद्र गृह मंत्रालय तुरंत जवाब तलब कर लेता है, मगर मणिपुर के मामले में मौन साधे हुए ही दिखता रहता है। साथ ही देखिए, रूल ऑफ लॉ होना चाहिए ना। If there are any political motives then it is not good for the government. आगे बढ़ेंगे, आगे आर्टिकल पढ़ लीजिएगा, ये वाला आर्टिकल बहुत अच्छा, ये वाला आर्टिकल तो बढ़िया था, बारह समाधान की दिशा भारत और चीन। हालांकि मैं ये थर्टी फर्स्ट अगस्त की वीडियो में आपको बता चुका हूँ पहले ही, थर्टी फर्स्ट अगस्त की वीडियो में डिटेल मैंने बताया हुआ है, आप देख लीजिएगा जाके, समझ में आ जाएगा आपको मैं कहना क्या चाह रहा हूँ। आर्टिकल कंटिन्यूटी है क्योंकि आर्टिकल्स आते रहते हैं पुरानी खबरों के भी। फिलहाल अच्छा आर्टिकल आप बिल्कुल पढ़िएगा, अखबार का दिन पूरा करा करिए। मैं तो सिर्फ एक क्विक ओवरव्यू देता हूँ कि भैया क्या आया है अखबार में, क्या पढ़ना है, क्या नहीं पढ़ पाना है। तो फिर इसी साथ हम देखते हैं आज मेरी मेडल मेडल की तालिका क्या हुई है। पदक तालिका में भारत का प्रदर्शन, चौदह मेडल भारत के आ चुके हैं। चीन सबसे आगे चौरासी, एटी फोर, और हमारा अमेरिका है थर्टी नाइन। तो याद रखिएगा अभी हम लोग फोर्टीन मेडल जीते हैं पैरालंपिक में अभी फ़िलहाल। इंतज़ार करिए, बेहतर ही होगा। बाकी आज के लिए इतना ही रखते हैं। अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।